अथ योगानुशासनम, यही तो योगानुशासन है।
ओम जी स्वामी जी, आपके श्री चरणों में मेरा प्रणाम, आप सभी को मेरा अभिवादन। स्वामी जी आज थोड़ा विलम्ब हो गया मुझे आते पे, आ, उसके लिए मुझे क्षमा प्रार्थी हूँ स्वामी जी, मैं थोड़ा और जल्दी शुरू किया करूँगा।
<laughs> सात बजे तक आ जाया करो,
आज आज स्वामी जी कांवड़ की बहुत लंबी लाइन थी और वहाँ खैर, तो आज हम बात कर
बीच वाले रास्ते से आया करो, बीच से है ना, आपका थोड़ा वहाँ से आरोग्यम से थोड़ा मिलेगा आपको।
अच्छा स्वामी ठीक है स्वामी जी। तो स्वामी जी आज हम बात करेंगे ब्रेन के जो फंक्शन के बारे में बात कर रहे हैं स्वामी जी, उनमें एक बीमारी है डिप्रेशन। आज हम डिप्रेशन के बारे में बात करेंगे।
हाँ, ये बहुत हो रहा है, खालीपन, अकेलापन, सोनापन, वो डिप्रेशन में फिर इतना डिस्ट्रैक्शन आ जाता है, आदमी खुद को या दूसरों को कई बार मारने के लिए तैयार हो जाता है। जी
हाँ स्वामी जी, तो डिप्रेशन के बारे में देखेंगे और डिप्रेशन के बारे में जो मॉडर्न वर्ल्ड की औषधियाँ हैं वो सब अलग टाइप के एडवर्स इफेक्ट के साथ आती हैं और फिर भी स्वामी जी वो अच्छे से हील नहीं कर पाती। हम स्वामी जी आज देखेंगे कैसे मेधा क्वाथ और रजत भस्म इसके इस्तेमाल से और इसके कॉम्बिनेशन से बनी हुई औषधि मेमोरी ग्रिड के इस्तेमाल से हम इसको कैसे रेगुलेट कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं।
हाँ,
और हाँ स्वामी जी, ये ये बहुत ही जोरदार है स्वामी जी।
बड़ी जोरदार।
और हमने ये भी देखने का प्रयास किया कि अगर हम चूहों के अंदर डिप्रेशन पैदा करें तो वो कैसे रेस्पॉन्ड करते हैं। अब स्वामी जी ये जो एक्सपेरिमेंटल एनिमल हैं, जो रैट हैं, जो माइस हैं, इनका खाना पीना रहना धोना बहुत रेगुलेटेड होता है और ये जनरली हैप्पी स्टेट में रहते हैं, इनको जनरली डिप्रेशन नहीं होते हैं। ये लैब रैट हैं
हाँ, हमेशा कूदते फांदते रहते, कहाँ उनको डिप्रेशन होगा, उनको डिप्रेशन पैदा करना ही है अपने आप में चैलेंज है।
स्वामी जी, बहुत बड़ा चैलेंज है स्वामी जी। उनको डिप्रेशन पैदा करने के लिए बहुत अलग हमने तरकीब लगाई थी, हम वो भी थोड़े से देखेंगे, पर अभी थोड़ा सा देखते हैं कि डिप्रेशन का जो मेन कारण है वो क्या है। तो स्वामी जी जो कहा जाता है कि असफलता, संघर्ष और किसी अपने से बिछड़ जाने के कारण दुखी होना एक बहुत ही आम और सामान्य है, पर लेकिन ये ऐसी भावनाएं, अनहैप्पीनेस, दुख, लाचारी, निराशा, अगर ये बहुत टाइम तक बनी रहे तो फिर आदमी को, इंसान को जो अपनी खुद की नॉर्मल दिनचर्या है उसको जारी रखने में भी असमर्थता आने लगती है और वहाँ से स्वामी जी डिप्रेशन की शुरुआत हो जाती है। भारतवर्ष में लगभग स्वामी जी पाँच करोड़ से ज़्यादा लोग हैं, दुनिया भर में डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से तीस करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जिनको डिप्रेशन है, जो डिप्रेशन के डायग्नोस्ड केस हैं। पर स्वामी जी ऐसे बहुत सारे कंडीशंस हैं जहाँ लोगों को पता नहीं होता कि वो ऐसी मानसिक बीमारी से, अवसाद से गुजर रहे होते हैं।
स्ट्रेस से तो निन्यानवे परसेंट लोग गुजरते हैं, और वो स्ट्रेस जब बहुत घना सारा हो जाता है ना इकट्ठा, तब ये डिप्रेशन, एक्यूट डिप्रेशन, सिजोफ्रेनिया, फिर ओ सी डी और पता नहीं कब तमाम तरह के मानसिक बौद्धिक उपद्रव होने लगते हैं।
हाँ स्वामी जी, हाँ स्वामी जी, तो स्वामी जी अगर हम ब्रेन के अंदर देखें कि ब्रेन का कौन सा हिस्सा है जो हमारे इमोशन को कंट्रोल करता है, जो हमारे इमोशनल रेस्पॉन्स को, चाहे वो खुशी हो, चाहे वो दुख हो, चाहे वो गुस्सा हो, चाहे वो प्यार हो, जो भी इमोशंस हैं वो स्वामी जी ब्रेन के दो हिस्से कंट्रोल करते हैं। एक तो है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स जो मैंने ग्रीन कलर का यहाँ आपको दिखाया हुआ है, और एक बीच में ब्रेन के सेंटर का हिस्सा जो येलो कलर का आप देख रहे हैं बीच में, जिसको अमेगडला कहते हैं। स्वामी जी ये दो हिस्से हैं जो ब्रेन के अंदर एक तरीके से इमोशनल सेंटर होते हैं। तो अगर इन हिस्सों में कुछ दिक्कत आती है तो वो डिप्रेशन की तरफ जाना शुरू हो जाता है। तो स्वामी जी अगर हम देखें कि ये जो डिप्रेशंस हैं इनका मॉलिक्यूलर रीज़न क्या है, इनका खुद का मोड ऑफ एक्शन क्या है, तो स्वामी जी ब्रेन के अंदर एक सेल से दूसरे सेल तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए कुछ केमिकल्स होते हैं जिनको हम न्यूरोट्रांसमीटर्स कहते हैं। वो जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं अगर उनकी कमी हो जाए तो उसकी वजह से डिप्रेशंस पैदा हो जाते हैं। सेरोटोनिन, नॉर एड्रेनालिन, ये स्वामी जी कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं। तो अगर डिप्रेशन के आ, अंदर हम देखें तो स्वामी जी इनका लेवल कम हो जाता है। जो आप राइट हैंड साइड में देख रहे हैं ये ब्रेन का टोमोग्राफी है ऐसे रोगी का जिनके अंदर डिप्रेशन है। तो आप देखें स्वामी जी उनके अंदर एड्रेनालिन और सेरोटोनिन का लेवल कम है और जो हेल्दी हैप्पी लोग हैं उनके अंदर स्वामी जी नॉर्मल तरीके से पाया जाता है। और इसका एक पूरा सिस्टम है कि कैसे ब्रेन के अंदर से ये सिग्नल जाते हैं, हाइपोथैलेमस, वहाँ से पिट्यूटरी, वहाँ से एड्रीनल, इसको स्वामी जी हम एच पी ए एक्सिस कहते हैं, जो पूरे शरीर का कंट्रोल होता है, जो ब्रेन से शुरू होकर एड्रीनल तक जाता है और वो तय करता है कि हमारा शरीर इन डिप्रेशन के सिस्टम को कैसे कंट्रोल करता है और रेगुलेट करता है, स्ट्रेस को कैसे मैनेज कर पाता है, और जो पूरा पाथ है वो Swami ji very well defined है। तो अगर हम देखें कि इसके सिम्टम्स क्या हैं, जो सबसे कॉमन है कि एनर्जी लो रहती है, कुछ नहीं करने का मन करता है और अवसाद बहुत रहता है, होपलेसनेस आ जाती है कि दुनिया में मेरे लिए कुछ नहीं बचा, और आ, अपने आप को चोट पहुंचाने के थॉट्स आने लगते हैं, सुसाइडल टेंडेंसीज आ जाती हैं, बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते हैं और खाने पीने का बिहेवियर चेंज हो जाता है, सोने उठने का बिहेवियर चेंज हो जाता है, और जो नॉर्मल हॉबीज़ थी, जो अच्छी आदतें थीं, चाहे वो गाना बजाना हो या डांसिंग हो, वो सब के अंदर जो इंटरेस्ट था स्वामी जी वो कम हो जाता है और छोटी छोटी बातों पे बड़े बड़े डिसीजन लेने के साथ साथ बड़ी बड़ी बातों पे छोटे डिसीजन भी नहीं लिए जाते। और इसके रिस्क फैक्टर तो हैं ही, एक सोसाइटी का प्रॉब्लम रहता है, फैमिली का दिक्कत रहता है, बहुत कुछ और चलता रहता है स्वामी जी। अब आप देखें सिंथेटिक वर्ल्ड में स्वामी जी तीन तरीके के बड़े आ, क्लास हैं दवाइयों के जो एंटी डिप्रेसेंट के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। एक तो स्वामी जी हैं tricyclic anti depressant, M O I और एस एस आर आई। तो इनके बीच के जो तीनों तरीके हैं, ये दवा एक तरीके से सुलाती जाता है, डिप्रेशन को थोड़ा कम करती हैं, पर इनके उसके अलावा और भी बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट हैं। ड्राई माउथ स्वामी जी बहुत कॉमन है, मसल्स के अंदर क्रैम्प्स आने शुरू हो जाते हैं, एक्सेसिव स्वेटिंग रहती है, ड्राउजीनेस रहती है, और जो अपनी फैमिली के इश्यूज हैं स्वामी जी वो भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो उसके लिए स्वामी जी हमने हमने क्या किया, हमने कौन सी आयुर्वेदिक दवाई पे काम करने का प्रयास किया। तो स्वामी जी आज हम देखेंगे मेधक्वाथ और रजत भस्म, इन दोनों का एक अच्छा इस्तेमाल और इसके कॉम्बिनेशन से बड़ी मेमोरी ग्रिड। तो स्वामी जी इसके लिए हमने एनिमल्स के ऊपर कुछ काम किए और एनिमल्स के अंदर डिप्रेशन पैदा करना शुरू किया। अब वो भी स्वामी जी एक बड़ा चैलेंज है। तो उसके लिए हमने क्या किया स्वामी जी, हमने उन एनिमल्स को माइल्ड स्ट्रेस देने शुरू किए, मतलब छोटी छोटी स्ट्रेस जिसके बारे में एनिमल्स हाँ प्लान नहीं कर पाएँ, प्रिडिक्ट नहीं कर पाएँ, तो उसको स्वामी जी हम कहते हैं chronic unpredictable mild stress, C U M S. इसकी वजह से एनिमल्स के अंदर डिप्रेशन आ जाते हैं। अब ये स्ट्रेस कौन कौन सी हैं स्वामी जी? छोटी छोटी स्ट्रेस हैं, जैसे कि जो उनके पानी पीने की बॉटल है वो एक दिन स्वामी जी एक घंटे के लिए हम खाली कर देते हैं, उसमें पानी नहीं होता। या फिर स्वामी जी जो उनका खाना खाने का तरीका है, जो ना खाना लगभग हर वक्त उपलब्ध रहता है, तो स्वामी जी एक घंटे के लिए खाना वहाँ से हटा लेते हैं। या फिर उनके आसपास आ, अलग तरीके का आवाज़ बढ़ाते हैं, बिल्ली की आवाज़ स्वामी जी वहाँ प्ले कर देते हैं दस मिनट के लिए और उनको रिस्टेन कर देते हैं, थोड़ा सा एक बॉक्स के अंदर छोड़ देते हैं, या उनकी पूंछ को हल्के से क्लिप कर देते हैं। या स्वामी जी ये बारह घंटे दिन में, बारह घंटे रोशनी में और बारह घंटे डार्क में रहते हैं स्वामी जी, इनका ऐसा डे लाइट साइकिल एक बना हुआ है, तो इसको भी स्वामी जी करते हैं डिस्टर्ब, चौबीस घंटे तक इनको ब्राइट लाइट में रखते हैं। तो ये छोटी छोटी स्ट्रेस हैं, पर लेकिन अगर ये स्ट्रेस रैंडम तरीके से आनी शुरू हो जाएँ तो स्वामी जी एनिमल्स के अंदर डिप्रेशन जैसे सिम्टम्स आने लगते हैं, वो डिप्रेस हो जाते हैं और उन डिप्रेशन को स्वामी जी आप फिर नाप पाते हो। इस पूरे कार्यक्रम में लगभग स्वामी जी दो महीना लगता है, लगभग दो महीने के अंदर ऐसे चेंजेस आते हैं और आप उन्हें जब स्वामी जी देते हैं मेधा क्वाथ या रजत भस्म, तो स्वामी जी उसके इम्पैक्ट आने शुरू हो जाते हैं। तो उसके लिए स्वामी जी हमने ये चेक किया, एक बहुत बेसिक अच्छा वाला टेस्ट है स्वामी जी, मेरा फेवरेट टेस्ट है, इसको बोलते हैं सुक्रोज प्रीफरेंस टेस्ट। तो स्वामी जी एनिमल्स में भी आ, आ, मिठाई के प्रति अच्छा लगाव है, ये ये बड़ा
ये हमारा डॉक्टर भी क्योंकि मधुर प्रिय है, इसको लड्डू जलेबी बड़ी पसंद है, तो ये ऐसे ऐसे मॉडल्स विकसित करते हैं कि उससे फिर जो है कैसे कैसे एक बड़े परिणाम तक पहुंचा जा सकता है, पूरी स्टोरी है। तो देखो योग के जो परिणाम हैं, अनुलोम विलोम भ्रामरी उद्गीत के जो अलग अलग थेरापियों के परिणाम हैं, जो यहाँ पर water therapy, mud therapy, sun therapy और अलग अलग जो आपको चिकित्साएं कराते हैं, yagya थेरापी, इसमें भी वेदा इष्टि से गाय के घी से, वो अलग प्रभाव है मेडिटेशन आदि के, ओंकार जप आदि के, ध्यान के।
स्वामी जी
ये जो प्रभाव बता रहे, केवल औषधि से भी आप डिप्रेशन से कैसे दूर हो सकते हैं, पूरे साइंटिफिक वैलिडेशन के साथ, सारे आंकड़ों तथ्यों के साथ आपको बता रहे, सुनने की बात आई।
हाँ स्वामी जी, तो स्वामी जी ये जो एनिमल्स हैं इनको भी आ, स्वीट वाटर पसंद होता है। तो स्वामी जी जो डिप्रेस्ड एनिमल हैं वो ये आ, वो ये जज नहीं कर पाते कौन सा पानी मीठा है कौन सा पानी नॉर्मल है। तो जो उनका प्रेफरेंस है, जो उनकी अपनी चॉइस है स्वामी जी, वो भी ख़राब हो जाती है डिप्रेशन की वजह से। तो स्वामी जी हमने देखा कि अगर हम डे ज़ीरो पे देखें जब एक्सपेरिमेंट शुरू कर रहे हैं तो सब एनिमल्स के अंदर लगभग एक सी प्रेफरेंस थी, पर स्वामी जी छप्पन दिन बाद, लगभग दो महीने बाद देखें जो डिजीज एनिमल थे, जब हमने डिप्रेशन पैदा किया था स्वामी जी, उनका लगभग चालीस परसेंट से लेकर पचास परसेंट तक बिहेवियर चेंज हो गया था, वो आ, मीठे पानी को पहचान नहीं पा रहे थे, वो जो पानी हो वो स्वामी जी पी पा रहे थे, गफलत में आ गए थे स्वामी जी।
गफलत में आ गए थे, उनको पता ही नहीं लग रहा क्या हो रहा है,
हाँ स्वामी जी, लेकिन जब हमने उनको दिया था मेधाक्वाथ का एक्सट्रैक्ट और रजत भस्मा, तो स्वामी जी वो वाली आदत उनकी वापस आनी शुरू हो गई। और आप देखेंगे इस वाले ग्रुप में कि जो उनका सुक्रोज प्रेफरेंस टेस्ट था स्वामी जी, उसमें उनके अंदर अच्छी रिकवरी दिखी। और जिन एनिमल्स ने मे, मेधाक्वाथ के एक्सट्रैक्ट का सेवन किया था वो स्वामी जी पहचानने लग गए कि कौन से वाले ट्यूब में मीठा पानी है और कौन से वाले में नॉर्मल पानी है, जो उनकी डिप्रेशन से बाहर आने का एक अच्छा वाला सिम्टम भी है। दूसरा स्वामी जी, हमने उनके हाँ हमने उनके साथ काम किया फोर्स स्विम टेस्ट को लेके। तो स्वामी जी अगर हम एक पानी के बर्तन में एनिमल्स को छोड़ दें तो जो नॉर्मल एनिमल्स हैं वो स्वामी जी उस पर क्लाइंब करने का प्रयास करते हैं, वो दीवार पर चढ़ने का प्रयास करते हैं, मतलब पूरा कोशिश करते हैं कि वो उस पानी में तैर पाएँ या उस बर्तन से बाहर आ पाएँ।
बाहर निकल पाए।
जो स्वामी जी डिप्रेस्ड एनिमल्स हैं स्वामी जी वो इनर्ट रहते हैं, वो अपने हाथ पाँव फैला के ऐसे पड़े रहते हैं, वो कुछ कैसा भी प्रयास नहीं करते कि हम उससे बाहर आ पाएँ। तो स्वामी जी ये भी डिप्रेशन का एक मार्कर है। स्वामी जी हमने इस पर भी काम किया, पहले एनिमल्स को ट्रेन किया, उसके बाद उनके अंदर डिप्रेशन पैदा किए और देखा कि स्वामी जी उनके अंदर कैसी इमोबिलिटीज आई थी। तो ये देखें स्वामी जी, ये डे जीरो पे है जब हमने काम शुरू किया था, और छप्पनवें दिन आप देखेंगे स्वामी जी जो डिजीज एनिमल हैं लगभग अस्सी सेकेंड तक उनके अंदर कोई मोबिलिटी नहीं थी, हमने खुद बाहर निकाल के रखना पड़ा, पूरे पड़ गए स्वामी जी वो, तो उनको पूरे पसर गए स्वामी जी, बिल्कुल डिप्रेशन में आ गए।
पूरे पड़ गए, पसर गए,
उन्हें लगा कि अब आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है, हमारे आगे अब दुनिया खत्म है, जो कोई होप नहीं बची।
कोई होप नहीं बची।
तो स्वामी जी वो होपलेसनेस से बाहर आने का काम हमने देखा मेधा क्वाथ की वजह से हुआ था। जिन एनिमल्स को स्वामी जी मेधा क्वाथ और रजत भस्म दिए थे, आप देखें स्वामी जी उनकी इमोबिलिटी कुछ ही सेकंड की रही थी, एक दो या तीन सेकंड के अंदर वो अपने आप रेस्पॉन्ड करने शुरू कर दिए थे, और वो ऐसी बैकग्राउंड में थे जहाँ डिप्रेशन हमने उनको इंड्यूस किया हुआ था। तो ये स्वामी जी एक बड़ी वाली बात थी। उसके बाद हमने स्वामी जी इनका एक स्पेसिफिक टेस्ट किया जिसको हम कहते हैं नोवेल्टी सप्रेस फीडिंग सेट्स। मतलब स्वामी जी इनको हम ऐसी जगह खाना देते हैं जिन्होंने आज तक पहले वहाँ उस जगह खाना नहीं खाया होगा, तो उनके लिए एक नोबल टास्क होता है। और डिप्रेस्ड एनिमल स्वामी जी उसको अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते, नॉर्मल एनिमल स्वामी जी उसको बहुत अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड करते हैं। आप इस वीडियो में देखेंगे स्वामी जी ये जो एक डॉट है ये एक एनिमल का हेड काउंट है जिसकी ऊपर स्वामी जी हमने एक सेंसर लगा के वीडियो रिकॉर्डिंग की हुई है। आप देखेंगे जो नॉर्मल एनिमल है वो अपने टास्क के लिए पूरे कमरे में घूमता रहता है। अगर हम एक चूहे को लाके स्वामी जी नई जगह छोड़ेंगे तो वो एक्सप्लोर करता है, उसे उसे देखना होता है कि मैं कहाँ आ गया और मुझे क्या क्या मिल रहा है। और जो डिप्रेस्ड एनिमल वो स्वामी जी एक कोने में बैठे रहते हैं, वो बाहर नहीं आते, उन्हें लगता है कि जहाँ आ गए बस वहीं सही है। तो आप देखें स्वामी जी ये जो पूरा आप आप इतना जो जाल जैसा देख रहे हैं ये नॉर्मल एनिमल का जाल है जो जो इसका पूरा पाथ बताता है कि पाँच मिनट के अंदर ये कहाँ कहाँ कितने कितने घूमे हैं।
और स्वामी जी ये जो डिजीज्ड एनिमल्स हैं वो स्वामी जी सब एक जगह बैठे रहे हैं। वो वो ये बताते हैं कि उन्होंने पाँच मिनट में कितनी दूरी तय की थी। और जब हम इनको दे रहे होते हैं मेधा क्वाथ तो देखें स्वामी जी इनका जो बिहेवियर था, जो नोबल फीडिंग का तरीका था स्वामी जी वो भी चेंज हो गया। इसको अगर हम क्वान्टिफाई करें तो स्वामी जी आप यहाँ देखेंगे ये बहुत अच्छे तरीके से दिखाई देता है। लाल रंग का जो बार है ये डिजीज़ कंट्रोल एनिमल का है। ये स्वामी जी बहुत ज़्यादा स्लो एक कोने में बैठे रहे थे और आप देखें जब हम इनको दे रहे हैं मेधा क्वाथ तो ये डोज डिपेंडेंट तरीके से स्वामी जी ये वापस आ रहे हैं और इनके अंदर बिहेवियर वैसे होते जा रहे हैं जैसे नॉर्मल अनस्ट्रेस्ड एनिमल के अंदर होते हैं। ये ये सब काम हमने स्वामी जी किए थे। रजत भस्म के साथ हमें लगभग वैसी फाइंडिंग देखने को मिली थी। तो हम ये देख पाए कि अगर हम इस एक्सट्रैक्ट का जो मेधा क्वाथ का एक एनरिच्ड एक्सट्रैक्ट है और उसके साथ जो हम देते हैं रजत भस्म और दोनों का कॉम्बिनेशन जो है मेमोरी ग्रिड जो हम देते हैं तो स्वामी जी इन एनिमल के अंदर डिप्रेशन से बाहर आने की क्षमता बढ़ जाती है और ये अच्छे तरीके से उस सिग्नल को रिस्पॉन्ड करते हैं जैसे इनको नॉर्मली करना चाहिए था। स्वामी जी ये फाइंडिंग बहुत ज़बरदस्त रही है और ह्यूमन बिहेवियर के साथ इसका स्वामी जी बहुत अच्छा कोरिलेशन है। ये जो एनिमल मॉडल्स हैं ये ह्यूमन बिहेवियर से अच्छे से लिंक होते हैं और जो इंसानों का डिप्रेशन के प्रति रिस्पॉन्ड होता है स्वामी जी लगभग वैसा ही हमें एनिमल में देखने को मिलता है। तो स्वामी जी इन सब फाइंडिंग को लेकर हम आगे गए हैं और एक ह्यूमन बिहेवियर के एक बड़े जर्नल में स्वामी जी पब्लिकेशन के लिए हैं और जहां हम पहली बार ये बता रहे हैं कि हर्बल मेडिसिन से, आयुर्वेदिक मेडिसिन से, एनरिच एक्सट्रैक्ट के इस्तेमाल से हम डिप्रेशन से स्वामी जी बाहर आ सकते हैं।
ये बहुत बड़ी बात कही है डॉक्टर अनुराग जी ने, बहुत शॉर्ट में आज आपने प्रेजेंटेशन रखी है। एलोपैथी में जितने भी डिप्रेशन के, स्ट्रेस के, एंजाइटी के लिए, सिजोफ्रेनिया आदि के लिए दवाई दी जाती है, ज़्यादातर वो सोने वाली दवाइयाँ, नींद की दवाइयाँ, नशे की दवाइयाँ दी जाती है, जो ब्रेन नर्वस सिस्टम को एक तरह से सुन्न कर देती है। यहाँ ये मेधा क्वाथ जिसमें ब्राह्मी है, शंखपुष्पी है, उस्तखुद्दूस है, गाजवान है, अश्वगंधा है, बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें हैं, और रजत भस्म है, फिर इसमें ये मोती पिष्टी है, ये सबका फार्मूलेशन बहुत ज़बरदस्त है। और इससे ये तो एक पक्ष बताया है स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, तो इसके ब्रेन सेल्स को पूरा रिजुविनेट करके पूरे ब्रेन के न्यूरॉन्स और उनके पूरे सिग्नल्स को हेल्दी मोड पर कैसे लेकर के आते हैं, एक टारगेटेड मेडिकेशन और एक होलिस्टिक इंटीग्रेटेड मेडिसिन के तौर पर कैसे काम करता है, इसके बड़े गहरे पक्ष हैं। तो ऐसे डीपली रिसर्च करके आपको हम योग, Ayurveda, अलग अलग थेरापियाँ ये सब प्रोवाइड कराते हैं। इसके लिए डॉक्टर अनुराग जी का एक बार पुनः बहुत बहुत अभिनंदन है। और आगे अब डॉक्टर हमारे सलील माहेश्वरी जी और हेमलता जी के बारे में जैसे मैंने बताया, ऐसे हमारे डॉक्टर नीरज जी, वो तो हमारे भी भीष्म पितामह हैं नेचुरोपैथ के, वो आपको आगे सिंहासन, हास्यासन आदि कराएंगे। मुझे अभी दौड़ के इंडिया टीवी के लिए जाना है। इंडिया टीवी भी रोज़ कितने लोग देखते हो आप इंडिया टीवी भी? बहुत लोगों ने देखा है, उसको फॉलो भी किया है। आपका भी बहुत बहुत अभिनंदन। और एक बार जरा हास्यासन तो कर ही लो।